लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकून को प्रेस करें तुझे शादी का नियोता देने आया हूँ किस हरामजादे की शादी का काड है यह पढ़ कर तो देख भेज रहा हूँ नेहनेमंत्रंड क्लियवर तुम्हे बुलाने को ओ मानस के राज हंस तुम भूलना जाना आने को बहुत अच्छा लिखा है आगे पढ़ अनील यह तो मेरा नाव है क्या मजाख है मजाख तो वो था जो तू कर रहा था अब तो शादी होगी और अगर तू सही दिन सुमवार सही वक्त पर सही जगा नहीं पहुंचा श्री मंदर घंटा करके सामने तो याद रखना हमारे यह दूले को उठाकर ले जाने की पिरसम होती है उठाकर क्यों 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 कि वो अपने पेरोबद चलने के काबल नहीं रहता समझे मागे अरे जख मारता हूँ आगा वो खुद की शादी में सुरो मैं नहीं चाहता कि शादी जबरदस्ती से करवाई जाए क्योंकि जोर जबरदस्ती से करवाई गई बात ज्यादा दिन तक टिकती नहीं कोई ऐसी तरकीब लड़ाई जाए कि वो खुद हमारी सीमा के पास आकर कहे कि मैं तुस्य शादी करना चाहता हूँ अरे कहां शैतान के घर में सत्य नारायन की पूजा रखने की बात कर रहा है यार यह इस शैतान के घर में सत्य नारायन की पूजा जरूर रखवाउंगा अरे कि अकर आप है अब इस शक्सेरा की अलाद, भाज निकल, कहा छूब दढ़ बेटा बाप्रे बाप भागो अरे रोको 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 आह ये भाई मेरी मंदद करो एक गुंडा नंगी तलवार रेकि मेरे पिछे पड़ा है, जली से किसी पूली स्टेशन ले चलो बेटो, बेटो, कहा बेटो यह बेटो, यह बेटो, बेटो अरे चलो, चलो, चलो क्यों मिया, कोई छोगी हो गरी का चक्कर तो नहीं आपको किसे पता चला अरे तेरे यहते अंजो बाद भी के तो चक्कर चलती है तो नहीं अब आपसे क्या चुपारा पड़े भाई मैं जवान हूँ वो जवान थी जवानी दीवानी हो गई अहाँ अब शाली गले पड़ रही है हाँ तो शादी कर ले ना यार किस किसे शादी करूगा मेरे भाई हाँ अरे पुलीन दर बाद शादी अरा शादी अरे U मैं तुमारी तवेत तो ठीक है नहीं? मैं तो ठीक हूँ मगर आप लोग हो कौन भाई? आप इने जंदर नहीं यह है डॉक्टर नारेन सिना जो 16 सार से परिवार नियोजन कारेकरप की महान सेवा कर रहे है इसी वज़े से दुनिया इन्हें डॉक्टर नजबंदी नारेन सिना की नाम से जनती है और अब यह नजबंदी की जाक्तिक उचंग से सिर्फ चार नंबर पीछे है उसके लिए इ मेरी नस्बंदी कर दिया आप लोगोंने क्यों किसने कहा था अरे मैंने कहा था यार मैंने सोचा तेरा हमेशा का जिंजर टीच खतम कर दू अब जा जितना चाहें है सकर अब तेरको किसी लड़की से कोई खतरा ने और कोई लड़की तेरे पर इल्जाम भी नहीं लगा सकत क्यों मानता है रक गुरो क्या मैं कभी पाप नहीं बन सकता मैं कभी कच्छा काम नहीं करता मिर्वाइः आया सर ये देख ना रहेगा पाश ना बजगी बाशरी अगर ये बाशरी नहीं बजगी तो मेरा तो बाजा बच्चाएगा बैंट बाजा का इन्तजाम भी सरकार न नाम है 220 रुपए आठाने रोकड़ा और ये मर्फी का टुकड़ा मेरा सुन्दर सपना भी थया मैं प्रीम सब कुछ खार गई बेदर्द जमाना जीत गया मेरा सुन्दर सपना भी थया ओख कैने लड़की तेरी दूलत के पीछे पड़ी थी कहने पर घंजि। कशिह पढ़े हो तो गया क्या हो गया और तेर पास आठा भी बहुत है आठा तो है नर्सिंग भाई लेकिन काटा नहीं रहा मेरे साथ सारी सक्सेना इंडस्टीज की विनसबंदी हो गई मैं तो अपने माबाप का एकलाओता वेटा हूं लेकिन मेरा तो कोई एकलाओता भी नहीं होगा नर्सिंग भाई मैं आपके पाउं पढ़ता हूं मुझे से वितना बता दीजिए क्या सीवा कहां मिलेगी यह कौन है यह मेरे मामा है मामा है हलो यंग मैं शादी में और तो कुछ नहीं ला सका मगर यह लाया हूं हाँ क्या है यह है यह 99999 टुकडे जिन में से एक तुम को दिया था यह क्या यानि यह वही टुकडा है यह वही बाल है यह वही चश्मा है यह वही मूचे वही दाड़ी मगर मैं वो नहीं हूं आपपल टमपो दादाए क्या यानि- यानि मैं बिल्कुल ठीक हूँ यानि तोमने मुझे धोका दिया या या और यह शादी ये शादी नहीं होगी नहीं सीमा ये शादी जरूर होगी मैंने तुम्हें धोका दिया तुम्हारे भोले बंगा नजावस तुम्हें जलील किया सबके सामने और फिर भी तुमने मुझे अपनाया, सीमा अनील सकसे ना इतना बेवकूफ नहीं जो सच्चे प्यार को पहचान ना सके यह सब तो नर सिंग भाया की महर पर संबाई आगो मैया, आगो, आगो, आगो संबाई संबाई कोढई सत्रूम वो सिंग कोज्य के रहां वेमाल हादुटा कोज़् की महां मुत रह थी करें कर रहें प्यार व का令 लकारें तो श्रख्रो explained अच्छाम आपिए आध Stars आप लोग बाहर क्यों खड़िये, अंदर आईये, आईये ना, अरे आप लोगो को डांच सिखाने के लिए तो मैं हमेशा हाजर हूँ, चलिए, ओके गोल, लेट्स गो, अब जैसा मैं करूआ, रहे से करना, के, और या, सुंभाई, आगो माय, सुंभाई, आगो माय, सुंभा माय, सुंभाई, अख Scout Geas, that's the way क्या होँ? माय, मिस्टर, खुर से मक्वे क तरह उन से चुपक रहे है और पुच्टाप, क्या होँ, क्या सुरत ती उनके कमर में हाथ दलके और नाष्ले की मैं किसी का भी हाथ पकड़ू, या किसी की कमर तुमको उससे क्या है? जरा दान्च सिखाने के लिए हाथ क्या पकड़ लिया, तुम तो हकी जताने लग दे, क्या खरीद लिया के मुझको, इस शेर की हर चीज तुमारी जागी ही रह क्या क्या ख़बर लाया आटम पोखान ख़बर तो बहुत गरव है, पन के आटकल कड़की बहुत चल रही नो, और इसी कड़की चलती रह वे, लेकिन चंबो खान सेखल खान हो जाया क्या सिदा ख़़ा रहे सौरिया हाँ धिंक्यो, वन बिस्कुट हाँ आपकी बेबी है नो क्या वा उसे अरेकल महलने में बहुत नाचरेली थी, वो रवी नाम के छोगरी के साथ, बहुत दोस्ती है, बहुत घूंगती रहती है उसको जड़ा कंट्रोल में रखो, ये तो एक दिन सिगनल तोड़के निकल जाएगी, और तुम लाल जंडी हिला ते रहे जाओगे शट अप में आयए कमिन सा, कमिन आपने मुझे बुलाया सर, तुम यहाँ पढ़ने लखने के लिए आती हो, ये अवारा गर्दी करने के लिए आती हो मैं गुद समझा नहीं सर, मेरे मार्क्स भी अच्छे है, और सर मेरी अटेंडेंडेंस भी पूरी है तुमारी अटेंडेंस क्लास में काम और लड़क्यों के साथ ज्यादा है, शर्म नहीं आती तुम्हें लड़क्यों के साथ गुम्दे फिरते हैं सर, लेकिन मैं तो सिर्फ मीनू के साथ यू विल है तु स्टॉब इट ये मेरे नहीं, पाप जी का हुक्प है तुम्हें मीनू को छोड़ना पड़ेगा, ये कॉलेट, चॉइस इस यूर्स सर, मैंने इतिहास आप ही से पढ़ा है मैंने आप ही से पढ़ा है कि इस देश में नागरिकों को घूमने फिरने की अपनी बात कहने की और अपने साथ जाती होने पर इंसाफ मांगने की पूरी आजादी है और मैंने आप ही से तु सीखा है, सर, कि जो इस आजादी पर पाबंदी लगाता है वो ताना शा कहलाता है शाब तुम को तुम्हारी घलती सुधारने का एक मॉका दिया मेरी आजादी आपका एफसान नहीं, मेरा हग है, सोभी मैं आजाद हंदुस्ताम में पैदा हुआ भास्ताम मुअन हमार्सा लिये, सोभी नहीं कर सकते मैं तुम्हें रेस्टिकेट करता हूँ अभी इसी वाक्त करा तुम अपनी मर्ची से बाहर जाती हूँ नवाश बन के बलाओ जाता हूँ सर मगर एक बात याद रखेगा आप अपने ही सिखाए हुए सबक से हार गए जै रादा मादव क्या बात है बच्चे एडमिशन चाहिए या फीस फीस माफ करानी है सुना है मुद्दतों से इस महल का फर्मान इस शेहर का कानून रहा है ठीक सुना है सुना है इस महल की घड़ी शेहर की तीसरी आंख है जिससे कोई भी वारदात हाथसा या नाइंसाफी चुप नहीं सकती बिलकुल ठीक और ये भी सुना है कि आप इंसाफ बहुत अच्छा करते हैं ठीक सुना है मैं जब भी करता हूँ इंसाफ भी करता हूँ तो फिर एक बात बताईए अगर दो इंसान मिलकर कोई जुर्म करें मगर सजा सिर्फ एक को ही मिले तो ये इंसाफ हुआ या नाइंसाफी ये सरासर नाइंसाफी है किसने की है नाइंसाफी आपने बाप जी आपने जब मैंने मिनू से दोस्ती करने का जुर्म किया तो आपने मुझे कॉलिज से रस्टी केक करवा दिया मिनू ने भी वही जुर्म किया था उसे कोई साज़ाच्यू नहीं मिली सिर्फ इसलिए कि वह आपकी बेची है आपके इस इससाफ ने तो मेरा करियर बरबाद करके रख दिया बाप जी कोई हग नहीं आपको इस गद्धी पर बैठने का चुक्या आपने खुछ थाबित कर दिया कि आपको इससाफ करना नहीं आता कि आप हुआ है कि अउप हा आए-ध बिए खाнов एाँ एाँ राँ tesat उ IS ł अफ्ट Right छोड़ा मैंने लाट वाय पाजा कि ये बिल्दक बाट ये वाया था है कर दो पाज़ पाल ये वाय वाय व कर वाया कर दो बेट्चा, बेट्चा, बोलो जर्दी को माट डालेगे, उसे जहां से माट डालेगे, प्लीज, प्लीज मेरी मदद कीज़े, प्लीज मेरी मदद कीज़े आपको दिखता नहीं है, मैं डूटी पर अकेला हूँ, मैं पुलिस चौकी छोड़कर बाहर नहीं जा सकता आप ऐसा करिए, उन गुर्णों को पकाल कर यहां ले आईए, मैं उन साला को अंदर कर दूँगा मैं उन्हें यहां कैसे ला सकती हूँ, मैं एक और अधू हूँ, अकेली हूँ अरे मैडम, आपके मौनने वाले तो होंगे, उन की मतल ले लिए उनकी आत्मा भी बही गिर्वी है, जहां आपके अधू हूँ, आप मैं कहां जाओ, हम मसलुमों के लिए लड़ने वाला कोई भी नहीं है वालाओ, वालाओ! जरसीमा! आप मेखिसे किसिने जरसीम को देख्याई? आप मेगो नरसीमा, आउगाँ! Sजी, काकत तूँ? अरे काहे बेटी, ये आद कल की रंडियें में सत्ना इनकी कथा कराने लगी ही न, इसलिए आना पड़ा काका नर्सिमा को कहीं देखा है? नहीं तो माई से इस्पिताल ले चलते हैं